नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। अभी शो शुरू भी नहीं हुआ और मेरे इनबॉक्स में, कमेंट बॉक्स में तीन मैसेज ऑलरेडी आ गए। क्यों आए? क्योंकि मैंने जो थंबनेल लगाया है, जो मैंने आज विषय चुना है, उसका शीर्षक देख कर के ही अभी ऐसे बहुत सारे हमारे मित्र हैं जो सजग होता हो जाते हैं, सतर्क हो जाते हैं और फिर टिप्पणियाँ करते हैं कि नहीं नहीं, इसका मतलब ऐसा नहीं है, इसका मतलब ऐसे है। जैसे तीनों ही मैसेज का सार ये है कि साहब, ये बिहार और आंध्र प्रदेश ये भी तो भारत के ही हिस्से हैं, तो आप ऐसा क्यों मान करके चल रहे हैं कि इन दोनों राज्यों के लिए अगर बजट में मोदी सरकार ने विशेष पैकेज दिया है तो वो कोई कीमत चुका रहे हैं। एक्चुअल में क्या है कि जो लोग 2019 के पहले की राजनीतिक घटनाओं से अवगत हैं, परिचित हैं, उनको जानकारी होगी कि चंद्रबाबू नायडू नरेंद्र मोदी का एनडीए का साथ छोड़ करके क्यों चले गए थे। उस समय चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। 2019 से ठीक पहले, यानी लोकसभा और विधानसभा चुनाव से ठीक पहले वो एनडीए का साथ छोड़ करके इसलिए चले गए थे क्योंकि वो लगातार आंध्र प्रदेश के लिए एक विशेष पैकेज की मांग कर रहे थे। जो नई राजधानी बन रही थी अमरावती, उसके लिए भी, कुछ दूसरी योजनाओं परियोजनाओं के लिए भी, और मोदी सरकार वो पैकेज देने के लिए उस रूप में तैयार नहीं थी। तो चंद्रबाबू नायडू उनको छोड़ करके चले गए थे। हालाँकि स्ट्रेंथ थी 303 तो तीन सौ, दो सौ बयासी तो अकेले भारतीय जनता पार्टी के ही थे और एनडीए के दूसरे दलों के मिलकर के 333 थे। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चले गए थे, टीडीपी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी उनके साथ नहीं रह गए थे, तो भी सरकार को कोई खतरा नहीं था।
अब 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव से कुछ महीने पहले चंद्रबाबू नायडू की वापसी हुई है और उसका फायदा चंद्रबाबू नायडू को भी मिला है और भारतीय जनता पार्टी को भी मिला है, आंध्र प्रदेश में भी और तेलंगाना जो कभी आंध्र प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था उसमें भी। अब स्थिति ये है कि आंध्र प्रदेश में पहली बार भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा की इतनी सीटें मिली हैं। चंद्रबाबू नायडू सत्ता में वापसी कर चुके हैं, अब वो वहाँ के मुख्यमंत्री भी हैं और अधिकांश लोकसभा सीटें भी उनकी टीडीपी पार्टी ने जीत ली है। 4 जून को जब रिजल्ट आए थे तो भारतीय जनता पार्टी या कहें कि नरेंद्र मोदी 240 पर अटक गए थे। यानी कहाँ तो 400 पार का नारा चल रहा था और पूरे चुनावी कैंपेन में ही ये 400 पार का नारा उनका चलता रहा। उसने बैकफायर किया। जो विरोधी थे, चाहे राहुल गांधी हों या कोई भी हों, उन्होंने एक ऐसा माहौल बनाने की कोशिश की और कुछ भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने भी ये माहौल बनाने की कोशिश की कि साहब 400 पार इसलिए जरूरी हैं ताकि हम ये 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 काम कर सकें। उसमें वक्फ एक्ट समाप्त करना वर्सेस पैलेस एक्ट समाप्त करना, बहुत सारे ऐसे कारण गिनाए गए कि 400 पार क्यों चाहिए। अश्विनी उपाध्याय से लेकर के तमाम लोगों ने तो वीडियो जारी करके एक पूरी मुहिम शुरू कर दी थी। लेकिन इससे क्या हुआ? इससे ये हुआ कि जो मुस्लिम समुदाय है वो हो गया मोदी सरकार के खिलाफ पूरी तरीके से एकजुट। ऐसा नहीं है कि 2014 में या 2019 में वो एकजुट नहीं था, पर इस बार ज़्यादा एकजुट हुआ, ज़्यादा ताकत के साथ में इनके पीछे खड़ा हुआ कांग्रेस और क्षेत्रीय दलों के, और ये लगभग तय कर लिया था कि भाई किसी भी तरीके से मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री नहीं बनने देना। लेकिन वो तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए हैं। और जो कहा जा रहा था, स्वयं मोदी जी के द्वारा कहा जा रहा था कि ये जो तेजी है, ये जो तीखापन है, ये जो धमकियां हैं, ये केवल 4 जून तक हैं, इसके बाद हम देखेंगे। और देश की जो सामर्थ्य है, देश की जो ताकत है, वो हिसाब किताब करेगी। लेकिन क्या हम और आप ये महसूस नहीं कर रहे हैं कि सरकार तो बन गई है, नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री भी बन गए हैं, लेकिन जो विशेष सत्र बुलाया गया था शपथ ग्रहण के लिए, राष्ट्रपति के अभिभाषण के लिए, और जिस तरह से राहुल गांधी का पहला भाषण था और जब सारी चर्चा का जवाब देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खड़े हुए, उनका जो भाषण हुआ, उसमें जिस तरीके से व्यवधान डाले गए और सरकार भी और स्पीकर भी केवल मूक दर्शक बनी हुई थी जब कांग्रेस और दूसरे दलों के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट प्रधानमंत्री के भाषण के दौरान वेल में आकर के लगातार नारेबाजी कर रहे थे ढाई घंटे तक, सवा दो घंटे, ढाई घंटे तक। इससे एक गलत मैसेज गया। ठीक है, हम मन को समझाने के लिए कह सकते हैं कि भाई पहला सत्र था, विशेष सत्र था, कोई ऐसी शुरुआत ना हो जाए जिसके गलत संदेश चले जाएं। पहले ही सत्र में हंगामा कर रहे जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं उनका निलंबन या निष्कासन ठीक नहीं होता, उसके गलत मैसेज जा सकते थे। ये मन को समझाने वाली बातें हैं। लेकिन साहब जो मैसेज जाना था वो तो चला गया और मैसेज ये गया कि इस बार मोदी जी की सरकार जो है वो मजबूरी की सरकार है, मजबूत सरकार नहीं है। जो चंद्रबाबू नायडू 2019 से पहले विशेष पैकेज की मांग पूरी ना होने पर चले गए थे, वो वापस तो आए हैं और उनके 16 एमपी और नीतीश बाबू के 12 एमपी, ये मिलाकर के मौजूदा नरेंद्र मोदी सरकार को संबल दे रहे हैं। ये भी हमें स्वीकार करके चलना चाहिए। लेकिन क्या ये एक मजबूरी दिखाई नहीं दे रही है कि आंध्र प्रदेश को भी विशेष पैकेज देना पड़ा पंद्रह हजार करोड़ का और बिहार को तो अट्ठावन हजार करोड़ का विशेष पैकेज देना पड़ा। इसलिए मैंने कहा है कि सरकार चलाने की, सरकार बनाए रखने की और ये पांच साल का कार्यकाल पूरा करने की कीमत चुकानी पड़ रही है नरेंद्र मोदी को। और ये बात ठीक है, इससे मेरी कोई असहमति नहीं है कि आंध्र प्रदेश भी भारत का ही हिस्सा है, बिहार भी भारत का ही हिस्सा है और अकेले ऐसा नहीं है कि आंध्र प्रदेश को या बिहार को ही, बिहार पर ही कृपा बरस रही हो इस सरकार की। पूर्वोदय जो योजना आई है उसके लाभार्थी तो पश्चिम बंगाल भी होंगे, बिहार भी होगा, उड़ीसा भी होगा, झारखंड भी होगा, कई राज्य, आंध्र प्रदेश वगैरह सब होंगे। लेकिन इसके मैसेज कहीं ना कहीं गलत जा रहे हैं।
और अगेन ये एक मैसेज गया है। और जिस तरह के बयान आए हैं, हालाँकि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू का जो पंद्रह हजार करोड़ के विशेष पैकेज के बाद बयान आया है वो थोड़ा संतुलित है। उन्होंने कहा है कि साहब मैं अपनी तरफ से भी और आंध्र प्रदेश की जनता की तरफ से भी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद करता हूं, आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने आंध्र प्रदेश की जो ज़रूरतें हैं उनको समझा और एक विशेष पैकेज जो है वो बजट में दिया है। लेकिन बिहार के जनता दल यू के नेताओं के जो बयान आ रहे हैं, जैसे संजय झा जो अभी हाल में कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए हैं, उनका बयान आ गया है कि साहब ये तो शुरुआत है, ये तो पहला साल है, ये तो पहला बजट है और पहला बजट है तो हमें अट्ठावन हजार करोड़ मिल गए हैं, अब आगे चार बजट और आने हैं और बिहार को बहुत कुछ मिलने वाला है। जैसे नीतीश कुमार का बयान आया, नीतीश कुमार ने कहा कि साहब अभी सब कुछ पूछ लीजिएगा, धीरे-धीरे सब चीजें जान लीजिएगा। यानी अभी भी उनकी जो योजनाएँ हैं वो ये है कि साहब ये जो बारह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जेडीयू के, इसके बल पर तो हम अब हाथ मरोड़ते रहेंगे और बिहार के लिए कुछ ना कुछ लेते रहेंगे। ये मैसेज जाना ठीक नहीं होता है। अब छोटे-छोटे दूसरे दल भी हैं, महाराष्ट्र भी है जहाँ के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे शिवसेना प्रमुख हैं, अजित पवार वहाँ पर शामिल हैं। तो इन सब की भी उम्मीदें बढ़ जाएँगी, अपेक्षाएँ आकांक्षाएँ बढ़ जाएँगी। और नहीं भूलना चाहिए कि 240 ही हैं मोदी जी के और भारतीय जनता पार्टी के। दो सौ बहत्तर पार करने के लिए इन सब छोटी-छोटी पार्टी, चिराग पासवान वगैरह, ये सब मिल करके आरएलडी, अभी हमने देखा ही है जो कांवड़ यात्रा को देखते हुए योगी सरकार ने फैसला लिया कि मुजफ्फरनगर और जो दूसरे जिलों से होकर के गुजरने वाली कांवड़ यात्रा है, वहाँ पर जितने भी दुकानदार हैं वो अपनी नेम प्लेट लगाएँगे, अपना नाम उजागर करेंगे, अपने कर्मचारियों का नाम उजागर करेंगे। क्योंकि तमाम ऐसे वीडियो वायरल हैं जब ये भोजन बना बनाते हुए भी, दूसरी चीज़ें बनाते हुए भी थूक रहे हैं या इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं। तो वो जब मैसेज आया, जब आदेश लागू हुआ और वो परिवर्तन होने शुरू भी हो गए, तो हमने देखा कि आरएलडी प्रमुख और केंद्रीय मंत्री जयंत चौधरी का भी बयान आ गया कि क्या अब कुर्ते पर भी अपना नाम लिखा जाएगा, लिखवाया जाएगा।
चिराग पासवान का थोड़ा सा नरम था, लेकिन केसी त्यागी का आ गया जेडीयू की तरफ से। अलग अलग जो इनके सहयोगी हैं, उनके बयान आने शुरू हो गए और उन्होंने विरोध में टिप्पणियां जाहिर कर दी। तो आप जरा सोचिए कि अगर मोदी जी की पार्टी को 272 से अधिक सीटें मिली हुई होती तो क्या इस तरह के बयान आते या इन बयानों का कोई महत्व होता? अब इसलिए महत्व हमें लगने लगा है कि जब भी कोई इस तरह की बात आएंगी या जब भी इस तरह के स्टेप उठाए जाएंगे तो ये तो काम करना मुश्किल कर देंगे। और अभी तो ये छुटपुट कुछ चीजें हैं जिसमें कुछ फैसले लिए गए हैं। आगे को अगर कोई बड़ी कार्रवाइयां होने लगी, बड़ी कार्रवाई किस रूप में, कि साहब पीओजे के या गिलगिट या बाल्टिस्तान को लेकर के अगर कोई कार्रवाई करनी पड़ गई, ऐसे हालात बन गए, और ये तो गृह मंत्री अमित शाह हों, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हों या खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और विदेश मंत्री एस जयशंकर अलग अलग मौकों पर कह भी चुके हैं कि वो हमारे हिस्से हैं और समय आने पर वो भारत के साथ होंगे। उसका रूप स्वरूप क्या होगा पता नहीं, लेकिन जो अब मोदी जी के साथ में मुस्लिमों के प्रति थोड़ा बहुत सॉफ्ट कॉर्नर रखने वाले दल जुड़े हुए हैं, वो ऐसे समय पर उस तरह का तेवर नहीं दिखाएंगे, इसकी क्या गारंटी है? जो स्थितियां परिस्थितियां इस समय केंद्र के साथ हैं, मोदी सरकार के साथ हैं, इनके लिए कोई और नहीं, हम और आप भी जिम्मेदार हैं, जिन्होंने वोटिंग के समय लापरवाही दिखाई, घरों से नहीं निकले, एसी में पड़े रहे, छुट्टियां मनाने निकल गए या रिश्तेदारों में चले गए और सोच लिया कि 400 सीटें तो आ ही रही है, हम जाकर के वोट नहीं करेंगे तो क्या फर्क पड़ता है। अब आप जरा देखिए कि क्या फर्क पड़ता है। एब्सोल्यूट मेजोरिटी वाली अगर सरकार होती नरेंद्र मोदी की तो स्थितियां परिस्थितियां क्या होती, अंदाजा लगाइए। और आज अगर मजबूरी की सरकार है, यानी उतनी मजबूत सरकार नहीं है, उनको हर कदम के लिए, हर फैसले के लिए अब जो बड़े सहयोगी हैं उनका मुंह ताकना पड़ेगा, उनकी चिरोरी करनी। अभी एक मैसेज आ रहा था, एक खबर आ रही थी कि राज्यसभा में जरूरी बिल पास कराने के लिए जो नवीन पटनायक के नौ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट राज्यसभा में हैं, उनके समर्थन के लिए अमित शाह को नवीन बाबू को फोन करना पड़ा। और वो नवीन बाबू जो पूरे चुनाव कैंपेन के दौरान भी गंभीरता बनाए रखी जिन्होंने, धैर्यवान रहे, संतुलित बने रहे, ना कभी ममता बनर्जी की तरह वो तीखे रिएक्शन देते हैं, तीखे बयान देते हैं, चैलेंज देते हैं, ना वो अखिलेश यादव या दूसरे राजनीतिक दलों के तौर तरीके अपनाते हैं। हाँ, इसकी कीमत भी उनको चुकानी पड़ी इस बार। और पिछले पाँच साल और उससे भी पहले पाँच साल जब राज्यसभा में नरेंद्र मोदी सरकार का बहुमत नहीं था और राष्ट्र हित के बहुत महत्वपूर्ण बिल इनको पारित करने थे, तब दो ही दल इनके काम आए थे, एक जगन मोहन रेड्डी और दूसरे नवीन पटनायक। और इस बार तो नवीन बाबू की लोकसभा में तो कोई सीट ही नहीं आई है। 21 में से 20 तो अकेले भारतीय जनता पार्टी ने जीत ली और एक वहां कांग्रेस ने जीत ली और वो सत्ता से बाहर भी हो गए। वहां राज्य विधानसभा में भी भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीत गई। इसके बावजूद नवीन पटनायक राज्यसभा में राष्ट्र हित से जुड़े हुए तमाम बिलों पर यानी विरोध करने के बावजूद राज्यसभा में वो भारतीय जनता पार्टी का सहयोग करेंगे। तो ये स्थितियां परिस्थितियां इस समय हैं। हालांकि राज्यसभा में अब खुद अकेले भारतीय जनता पार्टी के भी नब्बे से ऊपर सदस्य हो गए हैं और कांग्रेस के तो घट करके 25 के आसपास आ गए हैं। तो भी जब आपको राष्ट्रहित में बड़े फैसले लेने होते हैं तो आपको समर्थन की दरकार होती है। और लोकसभा में चूंकि इस बार इंडिपेंडेंटली भारतीय जनता पार्टी के पास अपना बहुमत नहीं है, इसलिए सहयोगी दलों की तरफ से जो मांगे की जा रही थी, मांग क्या थी कि आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, तो वो तो नहीं हुआ है, पर विशेष पैकेज तो देना ही पड़ा है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।